नमस्कार, Shabd Sanchi के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबरों से। नई सरकार बनने के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में बजट पेश किया। उनका ये लगातार सातवां बजट है। इस बार बजट में महिला, युवा और किसानों पर फोकस रखा गया है। इस बार के बजट में मुख्य प्रावधानों पर नजर डालें तो एक लाख रुपए से कम सैलरी होने पर ईपीएफओ में पहली बार रजिस्टर करने वाले लोगों को पंद्रह हजार रुपए की मदद तीन किश्तों में मिलेगी। छात्रों की बात करें तो जिन्हें सरकारी योजनाओं के तहत कोई फायदा नहीं मिल रहा है, उन्हें देश भर के संस्थानों में एडमिशन के लिए लोन मिलेगा। लोन का तीन परसेंट तक पैसा सरकार देगी। इसके लिए ई वाउचर्स लाए जाएंगे जो हर साल एक लाख स्टूडेंट्स को मिलेंगे। वहीं आंध्र प्रदेश को पंद्रह हजार करोड़ और बिहार को इकतालीस हजार करोड़ रुपए की मदद दी गई है। बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, ओडिशा और आंध्र प्रदेश के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए विशेष स्कीम लाई गई है। छह करोड़ किसानों की जानकारी लैंड रजिस्ट्री पर लाई जाएगी। पांच राज्यों में नए किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए जाएंगे। मुद्रा लोन की रकम दस लाख से बढ़ाकर बीस लाख रुपए किया गया है। पाँच सौ टॉप कंपनियों में पाँच करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप का वादा बजट में किया गया है। महिलाओं और लड़कियों के लिए लाभ पहुंचाने वाली योजनाओं के लिए तीन लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत एक करोड़ घरों को तीन सौ यूनिट तक हर महीने बिजली फ्री दी जाएगी। मोबाइल फोन और पार्ट्स पर कस्टम ड्यूटी कम होने से सस्ते होंगे। सोना और चांदी के गहनों पर भी कस्टम्स ड्यूटी घटाकर छह प्रतिशत की गई है। वहीं अब सात दशमलव पचहत्तर लाख तक का इनकम टैक्स फ्री होगा। इसके अलावा बजट में कैंसर दवा, सोना चांदी, platinum, mobile phone, mobile charger, बिजली के तार, x ray machine, solar sets, leather और सी फूड्स आदि सस्ता हुआ है। बजट को लेकर विभिन्न नेताओं ने अलग-अलग प्रतिक्रिया जाहिर की है।
About the key issues facing the common people of our country. There was no mention of MNREGA. There was no mention or insufficient mention of any steps taken to improve the income of the ordinary person.
और महंगाई दर पर कंट्रोल करने की जो भावना है वो परिलक्षित होती है। खास करके सरकार की नौ सूत्री योजना जो प्रस्तुत की गई, जिसमें कृषि उत्पादकता, रोजगार और कौशल प्रशिक्षण, आर्थिक विकास, समावेशी मानव संसाधन विकास और सामाजिक न्याय पर उनने पूरा बजट केंद्रित किया है। निश्चित रूप से यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में भारत दुनिया में अपनी एक नई पहचान कायम करेगा।
देखिए, जब तक किसान और नौजवानों के पक्की नौकरी का इंतजाम नहीं होगा तब तक कोई बड़ा लाभ नहीं पहुंचेगा जनता को।
हर एक सेक्टर के लिए इस बजट में प्रावधान रखा है। खास करके ये ग्रोथ ओरिएंटेड बजट है, सब लोगों के लिए ड्रीम बजट है। आप टैक्स देखिए ना, कितना छूट मिडिल क्लास के लिए, सैलरीड क्लास के लिए, पेंशनर्स के लिए जो छूट दिया है, और कैंसर पेशेंट के लिए जो छूट दिया गया है दवाइयों के लिए, ऐसा बजट आज तक आपने कभी देखा नहीं होगा।
चीजें तो लेके आते हैं लेकिन आप उनको परस्यू नहीं करते हैं, which is very sad. को लेके, उनकी सेफ्टी को लेके होना चाहिए महिलाओं के, कुछ भी नहीं है।
घर का किचन का ध्यान रखा गया है मैम?
मैं समझती हूँ किचन का ध्यान नहीं रखा गया है क्योंकि सरकार महंगाई के बारे में कोई स्टेप्स लेना ही नहीं चाह रही है। और जहाँ तक हम देखेंगे तो जो परचेजिंग पावर है जो रूरल एरियाज में है वो लगातार घटती जा रही है, इसके ऊपर भी कोई ध्यान नहीं दिया गया है।
गुजरात के सौराष्ट्र और साउथ गुजरात में तेज बारिश की वजह से बाढ़ के हालात हैं। द्वारका के पनेली गांव में बाढ़ में फंसे तीन किसानों को एयरफोर्स ने हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू किया। बता दें कि द्वारका में 12 घंटे में दो सौ इक्यासी मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। यहां आज भी तेज बारिश का अनुमान है। वहीं मुंबई में पिछले 24 घंटे में 200 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। आपात स्थिति से निपटने के लिए एनडीआरएफ की तीन टीमें तैनात की गई हैं। मुंबई में ज्वार के चलते समुद्र में ऊंची लहरें भी उठीं। यहां ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। एमपी की बात करें तो यहां भी तेज बारिश का दौर लगातार जारी है। सिवनी जिले में रेलवे ट्रैक पर पानी भरने के कारण सोमवार शाम को दो पैसेंजर ट्रेनें रद्द की गईं। हालांकि Madhya Pradesh के विंध्य क्षेत्र में अभी भी तेज बारिश का इंतजार है। मौसम विभाग ने नौ राज्यों में बहुत भारी बारिश और दस राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। जम्मू कश्मीर के पूंछ में एलओसी के पास बट्टाल सेक्टर में मंगलवार 23 जुलाई की सुबह तीन बजे आर्मी आतंकियों के बीच गोलीबारी हुई। इसमें सेना का एक जवान घायल हो गया। सेना की ओर से बताया गया कि कुछ आतंकी घुसपैठ की कोशिश कर रहे थे, जिसे नाकाम कर दिया गया। पूरे इलाके की घेराबंदी कर ली गई है। आतंकियों को ढूंढने के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। जम्मू में ये 24 घंटे में दूसरा हमला है। सोमवार को राजौरी के घोंधा में आतंकियों ने शौर्य चक्र विजेता परशोत्तम कुमार के घर पर हमला किया था। बिग बॉस ओटीटी के खिलाफ 22 जुलाई को पुलिस में शिकायत की गई है। शिवसेना एकनाथ शिंदे नेता और पार्टी प्रवक्ता डॉक्टर मनीषा कायंदे ने शो में दिखाए जा रहे कंटेंट को लेकर मुंबई पुलिस कमिश्नर विवेक फनसालकर से मुलाकात की। मनीषा का आरोप है कि बिग बॉस थ्री एक रियलिटी शो है। इस शो में अश्लीलता की सारी हदें पार कर दी गई हैं। उन्होंने मुंबई पुलिस से शो के खिलाफ एक्शन लेने की मांग करते हुए लेटर दिया है।
पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की पार्टी पीटीआई के ऑफिस में सोमवार को सुरक्षा बलों ने छापा मारा। बताया जा रहा है कि सुरक्षा बलों ने ऑफिस को सील कर दिया। साथ ही पार्टी के कई बड़े नेताओं और कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। इसके अलावा पुलिस महिला कार्यकर्ताओं को जबरदस्ती गाड़ियों में बैठाकर अपने साथ ले गई। रीवा के मुरुमकांड में जिंदा बची देवरानी जेठानी में से देवरानी की हालत अभी सुधरी नहीं है। 12 घंटे में महिला को दो बार अस्पताल ले जाना पड़ा। नाक में धूल मिट्टी भरने से सांसें तेज चल रही हैं। शरीर के अंदर भी धूल मिट्टी चली गई है। अंदरूनी चोटें भी आई हैं। डॉक्टर के मुताबिक हालत स्थिर है, पूरी तरह ठीक होने में एक से दो दिन लग सकते हैं। बता दें कि मनगवा थाना क्षेत्र के गंगेव चौकी गांव में निजी जमीन पर सड़क बनाने का विरोध करने पर आशा पांडे और उनकी देवरानी ममता को जिंदा मरहूम से दफनाने की कोशिश की गई थी। आशा और ममता के रिश्ते में ससुर लगने वाले गौकरण पांडे से जमीन पर रास्ते को लेकर विवाद चल रहा है। मामला कोर्ट में है। गौकरण इसी जमीन पर रास्ता बनाने के लिए मुरुम गिरवा रहा था। विरोध करने पर डंपर से मुरुम ममता और आशा के ऊपर ही पलट दी गई थी। मंगलवार को मध्य प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष विभा पटेल पीड़ित महिला से मिलने के लिए संजय गांधी अस्पताल पहुंची, जहां उन्होंने महिला के इलाज में लापरवाही के आरोप लगाए। विभा पटेल ने कहा कि ये घटना सीधे तौर पर इन दोनों महिलाओं की हत्या का प्रयास है। भाजपा के बड़े लीडर्स और महिला कार्यकर्ताएं इस मुद्दे पर मौन हैं। पीड़िता के स्वास्थ्य की कोई खोज खबर नहीं ले रहा है। जांच के लिए अस्पताल में लाइन में लगा दिया गया है। भाजपा के लोग कहते हैं कि हम मामले में संज्ञान ले रहे हैं। आखिर ये कैसा संज्ञान है? कटनी बेला नेशनल हाईवे पर मैहर जिले में रेडियम पट्टी के नाम अवैध वसूली के मामले में मैहर एसपी सुधीर कुमार अग्रवाल की उलझन बढ़ गई है। बता दें कि नादन थाना क्षेत्र में रेडियम पट्टी के नाम पर मैहर एसपी के आदेश की आड़ में अवैध वसूली की शिकायत सतना प्रवास पर आए डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला तक पहुंची थी। उन्होंने आईजी रीवा रेंज महेंद्र सिंह सिकरवार से इस पर एक्शन लेने को कहा था, जिसके बाद मैहर एसपी को नोटिस थमाया गया। रीवा रेंज के डीआईजी साकेत पांडे ने मैहर एसपी सुधीर कुमार अग्रवाल को नोटिस जारी कर मामले में जवाब तलब किया है। एसपी को तीन दिन में जवाब देना है। नोटिस के जरिए एसपी से पूछा गया है कि संबंधित व्यक्ति अथवा एजेंसी को किसके आदेश से जांच का अधिकार दिया गया था। अनुमति अगर लोकहित में भी थी तो उसे जारी करने से के पहले क्या किसी वरिष्ठ अधिकारी से अनुमति ली गई थी।
सतना में अपनी बहन की फिक्र कर जीजा को सलाह देना एक भाई को महंगा पड़ गया है। जीजा ने उसकी आंख ही फोड़ दी है। गंभीर हालत में युवक को सतना से रीवा रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि शहर में सिटी कोतवाली अंतर्गत बजराहा टोला में रहने वाले मिथुन चौधरी के साथ उसके जीजा महेश ने मारपीट की और उसकी आंख में लकड़ी घोंप दी। परिजन उसे जिला अस्पताल ले आए, लेकिन हालत गंभीर होने के कारण उसे Sanjay Gandhi medical hospital Rewa refer कर दिया गया। बताया जाता है कि मिथुन की बहन की शादी राजनगर में महेश के साथ हुई थी। पिछले कुछ समय से बहन बीमार थी, लेकिन ससुराल वाले उसका इलाज नहीं करा रहे थे, जिसके कारण मिथुन अपनी बहन को राजनगर से सतना ले आया था। अब जब उसका जीजा अपनी पत्नी को लेने सतना आया तो मिथुन ने जीजा से सतना में ही किराए पर कमरा लेकर रहने की सलाह दे दी। ये सलाह महेश को नागवार गुजरी और उसने मिथुन के साथ मारपीट शुरू कर दी। इंदौर के महू में बच्चों के विवाद में दो समाज के लोग आमने सामने हो गए। सोमवार देर रात दोनों ओर से पथराव हो गया, जिसमें 12 लोग घायल हुए हैं। मौके पर पहुंची पुलिस ने विवाद को शांत कराया। यहां मंगलवार को फोर्स तैनात किया गया। कोतवाली थाना प्रभारी संजय द्विवेदी के मुताबिक न्यू गुराडिया गांव में पासी समाज और आदिवासी समाज के बीच कुछ दिनों से विवाद चल रहा था। सोमवार रात एक नाबालिग बर्थडे पार्टी मनाकर घर जा रहा था। इसी दौरान आदिवासी समाज के नाबालिगों ने उससे मारपीट की। इसकी जानकारी पासी समाज को हुई तो विवाद बढ़ गया। घायलों को सिविल अस्पताल में भर्ती कराया है। क्रॉस एफआईआर दर्ज की गई है। मामले में कुल पंद्रह लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। सावन के महीने में पहले सोमवार को निकली महाकाल की सवारी में भगदड़ जैसे हालात बन गए। पुलिस ने तुरंत स्थिति को संभाल लिया, जिसमें कोई हताहत नहीं हुआ। कलेक्टर नीरज कुमार सिंह का कहना है कि डीजे वाले के कारण ये स्थिति बनी, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। घटना का वीडियो मंगलवार को सामने आया है। पुलिस ने भगवान महाकाल की सवारी के रास्ते में भीड़ को काबू करने के लिए बैरिकेडिंग की थी। राजगढ़ में बेकाबू ट्रक ने एक के बाद एक छह वाहनों को कुचल दिया। हादसे में रिटायर्ड सेल टैक्स अकाउंटेंट की मौत हो गई। वहीं एक बाइक पर सवार तीन लोगों ने कूदकर जान बचाई। घटना का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है। मामला राजगढ़ के पारायण चौक इलाके में मंगलवार दोपहर का है। बताया जा रहा है कि ट्रक के ब्रेक फेल हो गए थे। उसने पहले एक पिकअप वाहन को टक्कर मारी, उसे घसीटता ले गया। इसी दौरान पांच मोटरसाइकिल स्कूटी को भी चपेट में ले लिया। बाजार में करीब आधे घंटे तक अफरा तफरी मची रही, जबकि ड्राइवर मौके से भाग निकला।
Madhya Pradesh में बढ़ते महिला अपराध को लेकर महिला कांग्रेस सड़कों पर उतर आई है। रीवा में हुई मुरुम कांड की घटना को लेकर भोपाल में महिला कांग्रेस की कार्यकर्ताओं ने रोशनपुरा चौराहे पर जमकर नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। कहा कि प्रदेश में महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। रीवा में महिलाओं को जिंदा दफनाने की कोशिश की गई। प्रदेश में जगह-जगह महिलाओं के साथ अत्याचार की घटना सामने आ रही है और सरकार सख्त कार्रवाई नहीं कर पा रही है। महिला कांग्रेस ने कहा कि यदि महिलाओं को प्रदेश में सुरक्षा प्रदान नहीं कर सकते तो मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को तत्काल पद से इस्तीफा दे देना चाहिए।
देखिए, बिल्कुल जिला महिला कांग्रेस के नेतृत्व में आज यहाँ पे रोशनपुरा पे विरोध प्रदर्शन किया गया और विरोध प्रदर्शन इसलिए किया गया कि Madhya Pradesh में जब से भाजपा की सरकार बनी है, पहले महिलाएं दुराचार में नंबर वन पे था Madhya Pradesh, लेकिन आज के समय जिस तरह की Madhya Pradesh में घटना हो रही है, कल जिस तरह से रीवा में दो महिलाओं को मुरम डाल के दबाने की कोशिश की गई, आज गुना में एक महिला को रोड सड़क पर पीट पीट के मारा उसको, तो ये सरकार कर क्या रही है? महिलाएं अपने आप को इतना असुरक्षित वातावरण में नहीं कर पा रही हैं और आए दिन महिलाओं पर जिस तरह से अत्याचार हो रहे हैं, मैं कहना चाहती माननीय मुख्यमंत्री जी से कि मुख्यमंत्री जी नींद से जागिए, कुंभकर्ण की नींद मत सोइए आप, क्योंकि इन बहनों ने आपको लाडली बहना बनकर ठगा इन बहनों को, और आज अगर Madhya Pradesh की सरकार इनकी सुरक्षा नहीं दे पा रही, रक्षा नहीं कर पा रही है, तो आप अपनी नींद से जागिए और उन बहनों को रक्षा कीजिए, अन्यथा महिला कांग्रेस हमेशा न्याय की लड़ाई लड़ती रही है, आवाज उठाती रही है और सड़कों पे अगर बहनों को सुरक्षा प्रदान नहीं की गई तो हम सड़कों पे आंदोलन करेंगे और जो व्यक्ति इसमें संलग्न है उनको गिरफ्तार किया जाए।
सीधी जिले के मझौली में मड़वास पुलिस चौकी अंतर्गत स्टॉप डैम में नहाने के दौरान पानी में डूबने से एक 40 वर्षीय व्यक्ति की मौत हो गई है। मड़वास निवासी मृतक के पिता मथुरा प्रसाद विश्वकर्मा के मुताबिक उनका बेटा संतोष सोमवार सुबह करीब 11 बजे सहरा नदी में पोस्ट ऑफिस मार्ग पर बने स्टॉप डैम में रोज की तरह नहाने के लिए गया था। वापस नहीं लौटने पर उसकी तलाश की गई। शाम 7 बजे मड़वास पुलिस को घटना की सूचना दी गई, जिसके बाद पुलिस भी उसकी तलाश कर रही थी, लेकिन मंगलवार सुबह करीब 8 बजे ग्रामीणों को संतोष का शव पानी में दिखा। जानकारी मिलने पर मड़वास चौकी प्रभारी केदार परोहा स्टाफ के साथ मौके पर पहुंचे और शव को पानी से बाहर निकाला। पंचनामा कार्यवाही के बाद शव को पीएम के लिए उप स्वास्थ्य केंद्र मड़वास भेजा गया। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। प्रसिद्ध कलाकार आलोक शुक्ला के नाटक उसके साथ और ख्वाब का जबरदस्त मंचन दिल्ली के द्वारका सेक्टर 4 की इस्पातिका सोसाइटी के हॉल में किया। महिलाओं की समाज में दुर्दशा पर आधारित 45 मिनट के दो पात्रीय नाटक उसके साथ में लीड किरदार को मुंबई से आई प्रसिद्ध एक्ट्रेस रूमा रजनी ने बड़े ही जीवंत तरीके से निभाया, तो उनके साथ आलोक शुक्ला, विजय लक्ष्मी और आराध्या ने बखूबी अपनी भूमिका का निर्वहन किया।
इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। खबरों से बाखबर रहने के लिए जुड़े रहिए Shabd Sanchi से। अब दीजिए इजाजत, नमस्कार।